Hey guys, welcome back to Sartaz sir की क्लास। सो गाइस, आज की क्लास बहुत मजेदार है, बहुत खास है, क्योंकि आज की इस क्लास में मैं आपकी दुखती रग पर हाथ रखने वाला हूं। मेरा मतलब यह है कि अंग्रेजी सीखने वाले ज्यादातर लोगों की एक ही प्रॉब्लम होती है कि सर बोलने में ना hesitation होती है, डर लगता है, ऐसा लगता है सामने वाला काट के डाल देगा, फांसी में लटका देगा, मर्डर का इल्जाम लग जाएगा। अरे भैया, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। हाँ, ये बात तो है कि hesitation अगर आपको होती है तो उसका इलाज मेरे पास आज है। आज की इस क्लास में मैं आपको एक दो तीन चार नहीं बल्कि दस ऐसे राज बताऊंगा जिन्हें जिनमें से अगर आप एक दो भी फॉलो कर लेंगे ना तो आपकी hesitation वाली प्रॉब्लम लाइफ टाइम के लिए दूर हो जाएगी और आप एकदम फ्लुएंट मक्खन जैसी इंग्लिश बोल पाएंगे। अब आखिर कैसे कर सकते हैं अपनी hesitation दूर, कैसे आप इंग्लिश में आ, बिल्कुल बेशर्मों की तरह सबके सामने बोल सकते हैं, ये सारे तरीके सीखने के लिए इस वीडियो का अंत तक जरूर देखिएगा। आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि रोज आने वाली वीडियोस को नोटिफिकेशन आपको बिल्कुल टाइम पर मिल जाए। गाइस, वीडियो को शुरू करने से पहले एक छोटी सी जानकारी, और वो ये कि मैं अपने Spotify podcast learn English with Sartaj पर हर एमडब्ल्यूएफ यानी कि मंडे, वेंसडे और फ्राइडे को एक्सक्लूसिव सीरीज अपलोड करता हूं, जिससे सुनकर आप अंग्रेजी सीख सकते हैं। और मेरा ये पॉडकास्ट बिल्कुल फ्री है। पॉडकास्ट समझते हैं ना आप, एक ऑडियो प्लेटफॉर्म जहां पर आप मुझे सुनकर अंग्रेजी सीख सकते हैं। सो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जाइए क्लिक कीजिए, स्पॉटिफाई एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिए, वहां पर सर्च कीजिए मेरा podcast learn English with Sartaj और उसे फॉलो कर लीजिए। और हां, वहां पर एक बेल आइकन भी होगा, उसे भी दबा दीजिए। तो चलिए गाइस, शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। और आज के दिन मैं आपको सिखाता हूं एक एक करके वो 10 पॉइंट्स, वो 10 राज की बातें जिनके जरिए आपकी hesitation एकदम दूर हो जाएगी। आपके अंदर का जो डर है ना, जो खौफ है, जो आप दुनिया से डरते हो कि मार काट डालेंगे ये लोग, इंग्लिश अगर बोलूंगा इनके सामने तो, वो सब दूर हो जाएगा। अब एक एक करके बड़े ही ध्यान से सुनो, नोट बाद में करना, पहले मुझे देखो, मैं बहुत खूबसूरत लग रहा हूं आज। सबसे पहला वाला है talk with strangers. Talk with strangers, इसका मतलब यह होता है कि अजनबियों से बात करिए। अब अजनबियों से अगर आप बात करेंगे तो आपके अंदर की hesitation दूर हो जाएगी। अब आप सोचेंगे अजनबी कहां से पकड़ के लाएं, मतलब रास्ते में कोई भी चल रहा है उससे बात करने लगे, ऐसा नहीं है। देखिए, अजनबियों से बात करने का मैं आपको तरीका बताता हूं। आपके पास मोबाइल फोन तो, अरे मोबाइल फोन क्यों नहीं होगा, मेरी वीडियो मोबाइल में तो देख रहे हो आप। आपके अब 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 आपको क्या करना है कि आपको किसी भी कंपनी के कस्टमर केयर पर कॉल लगानी है, जियो, वोडाफोन या टाटा स्काई वगैरह, और आपको पहले से ही उस कंपनी से रिलेटेड कोई सवाल सोच के रखना है। जैसे जियो का कोई नया प्लान आने वाला है, एयरटेल का कोई दिवाली ऑफर चल रहा है, या फिर वो टाटा स्काई, ये जो भी, मतलब मैं किसी खास कंपनी का नाम नहीं लूंगा यहाँ पे, जबरदस्ती के यही वाला है। कोई से भी आपकी कंपनी या कोई से घर में आपका ब्रांड हो, सैमसंग, मोटोरोला, कोई सा भी, आप उसके कस्टमर केयर पर कॉल कीजिए। और कॉल करते ही सबसे पहले आप इंग्लिश में बात करना शुरू कर दीजिए। Hi, this is Sartaj, I have a query, मेरी एक क्वेरी है, लीजिए। सबसे बढ़िया तरीका प्रैक्टिस का और hesitation दूर करने का यही होता है।
मैं भी ऐसे कभी कभार बैठा रहता ना, कॉल कर देता हूँ ऑफिस कहीं भी, मैं कहता हाँ जी दिस एंड दैट, इन्फॉर्मेशन भी मिल जाती है और इंग्लिश की प्रैक्टिस भी हो जाती है। तो पहले दो तीन सवाल पहले इंग्लिश में लिख के रख लो और फिर आप कस्टमर केयर पे किसी भी कंपनी के कॉल कीजिए और इंग्लिश में शुरुआत कीजिए, भले ही वो हिंदी में बोले, खुद दिखा दो मैं अंग्रेज हूं एकदम सही है। तो ये है पहली टिप। नंबर दो पर आता है स्टार्ट फर्स्ट। स्टार्ट फर्स्ट यानी कि पहले आप शुरुआत कीजिए। अब सबसे बड़ी दिक्कत ये होती है कि आप किसी से मिलते हैं ना तो इंग्लिश में सामने वाला जैसी शुरुआत कर देता है आपकी सिट्टी पिट्टी गुम हो जाती है, आप सोचते हो, हो गए बर्बाद, खत्म, टाटा बाय बाय। मतलब आपको क्या करना है, जैसे आप किसी से मिल रहे हो और आपको पता ही बंदा इंग्लिश में ही बात करेगा, आप पहले खुद ही शुरू कर दीजिए, हाँ मैं, <laughs> मैं ही हूं अंग्रेज तुझसे ज्यादा, ऐसे आप शुरुआत कीजिए। अगर सामने वाले ने पहले शुरुआत कर दी तो आप हक्के बक्के रह जाएंगे, आपको समझ में नहीं आएगा कि मैं बोलूं क्या। तो अपने कॉन्फिडेंस को बढ़ाने के लिए, अपने अंदर की क्षमता को, स्पीकिंग पावर को बढ़ाने के लिए आपको पहले शुरुआत करनी चाहिए। आप किसी मीटिंग में जा रहे हैं, किसी सेमिनार में जा रहे हैं, किसी इवेंट में जा रहे हैं, या कहीं पर भी आप जा रहे हैं और आपको लगता है मुझसे इंग्लिश में बात करेंगे, मिलते ही सबसे पहले आप हाथ बढ़ाइए, सबसे पहले आप इंग्लिश में हाल चाल पूछे, hi how are you, what are you, मेरी इंग्लिश तो वीक है, तुम्हें जितनी आती है तुम अपना हैंडल कर लेना, सही है। तो इस चीज को आपको जरूर फॉलो करना है। कंप्लीट। नंबर तीन पर आता है mix English with your Hindi. Mix English with your Hindi यानी कि अपनी हिंदी के साथ आपको इंग्लिश मिक्स करके बोलना। देखो सबसे बड़ी दिक्कत पता है तुम्हारे में क्या आती है, तुम ये सोचते हो एकदम इंग्लिश का सेंटेंस कैसे बोलूं, क्या करूं, वहीं हेजिटेट हो जाते हो क्योंकि बोल नहीं पाते हो। भाई ट्रिक आजमाओ। आपको, आपने कभी देखा है कि कभी खासतौर पे कॉलेज girls होती है या सेलिब्रिटीज होते हैं, वो क्या करते हैं, वो हिंदी के साथ इंग्लिश के वर्ड्स को मिक्स करके बोलते हैं। जैसे मान लीजिए मैं पार्टी में गया, ए मिस्टर राहुल कैसे हैं आप, मैं आपका वेट कर रहा था, अभी आपके चक्कर में ब्रेकफास्ट खा लिया, थ्री एग्स खा लिए, थ्री पी एम से वेट कर रहा हूं। बोल हिंदी रहा है लेकिन इंग्लिश के शब्दों को मिक्स करके बोल रहा है। ये चीज आप अपने अंदर ले आइए, प्रॉपर इंग्लिश मत बोलिए। आप शुरुआत में इंग्लिश के में इंग्लिश के शब्दों को मिला के बोलिए, इसके कई फायदे हैं। पहला तो तुम्हें बेइज्जती फील नहीं होगी कि गलत बोल दोगे, हिंदी थोड़ी गलत बोलोगे, हिंदी में तो आप माहिर है, हमारी मदर लैंग्वेज है, या जो भी आपकी नेटिव लैंग्वेज है, मराठी, गुजराती, बंगाली, आप उसके साथ इंग्लिश के शब्दों को मिलाकर बोलिए। ये टिप उन लोगों के लिए जो इंग्लिश सीखना चाहते हैं, वरना तो अपनी भाषा ही सबसे बेहतर है। ठीक है, आप इंग्लिश के शब्दों को मिला के बोलिए, और अगर आप इस तरीके से बोलेंगे तो आपकी hesitation भी दूर होगी। हाँ मैंने बोल दिया, बनाना बोला भी केला, अब तो एप्पल भी बोल सकता हूं, डर खत्म हो जाएगा। और दूसरा, क्या आपको प्रॉपर इंग्लिश नहीं बोलनी है तो टेंशन ही खत्म की गलत बोलेंगे। ठीक है, तो आज से शुरुआत कीजिए, मम्मी से सुबह उठ के बोलिए मम्मा एक्चुअली मुझे ब्रेकफास्ट में आज आ, आ, टी चाहिए एंड बटर एंड चाहिए। मम्मी कहेगी जा पापे ले आ दस रुपए के, दफा यहां से। अब नेक्स्ट वाला देखिए भैया, नंबर चार पर आता है यूज एक्सप्रेशंस। यूज एक्सप्रेशंस, देखिए आपकी लैंग्वेज के साथ साथ आपकी बॉडी लैंग्वेज होना जरूरी है। अब आप अगर सीधे खड़े होकर कैसे बोलेंगे, हाय हाउ आर यू, हाँ या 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 या, कितना बीमार सा लग रहा है और मजा नहीं आ रहा इसकी लैंग्वेज में। अब जरा देखिए, hey how are you, या दैट वाज, अब इस तरीके से जब हम अपने हाथ पैरों का यूज करेंगे, एक्सप्रेशंस का यूज करेंगे, ये गर्दन की हड्डी किस लिए दी गई है ऊपर वाले ने हमें इसलिए दी है कि इंग्लिश में इस्तेमाल कर लियो इसे, ये हाथ किस लिए दो लटका, इसलिए कि इन्हें हिला लियो। तो जब हमें खुद दिए गए हैं तो फिर इनका यूज करो। तो आपने क्या करना है, अपने चेहरे की मांसपेशियों को टेढ़ी मेढ़ी करके, अंग्रेजों को देखा है, ओ वाह ये भाई साहब पूरी हड्डियां यूज कर लेते हैं वो चेहरे की। तो यही चीज आपको करनी है, आपको अपनी लैंग्वेज के साथ साथ, स्पीकिंग के साथ साथ अपने एक्सप्रेशंस को यूज करना है, अपने हाथ पैरों को, अपने चेहरे को यूज करना है। जैसे मुझे कहना है हाय हाउ आर यू, अब देखिए भाई स्माइल कर रहा है और कुछ नहीं कर रहा। अब देखिए hey how are you, I am absolutely fine. Over acting जरूर लग रही है लेकिन भैया मजेदार यही है। इससे थोड़ा सा इंप्रेशन सामने वाला ना दब जाता हो, भाई साहब तो डरावना सा लग रहा है, इंग्लिश कैसे बोल रहा है। तो यानी कि आप सामने वाले को जब तक डरा ना दे तब तक मजा नहीं आएगा। तो इससे पहले कि वो आपको डराए आप उसे डरा दो। कहने का मतलब यह है, थोड़ा अगर आप स्पीच दे रहे हैं तो चलो फिर जरा चल के स्पीच दो, और अगर खड़े होकर देनी है तो थोड़ा हाथों का यूज कीजिए। देखिए मैं बोला अगर मैं ऐसे ही पढ़ाने लगूं, आ ये है ऐसे कर लेना, तो कितना बुरा लगेगा। अब मैं थोड़ा डांस डूंस कर लेता हूँ, तभी तो तुम यहाँ तक देख रहे हो। देखो तुम यहाँ तक आ गए हो, अब वीडियो को लाइक कर दो, नीचे होगा देखो लाइक का बटन होगा, अभी कर दो भाई, दबाना ही तो है, कौन सा तुम्हारे एटीएम कार्ड से पैसे कट जाएंगे। नेक्स्ट वाला देखिए भैया, नंबर पांच मेरी फेवरेट टिप, और वो है मेक आई कांटेक्ट। यानी कि जिससे आप इंग्लिश में बात कर रहे हैं या जो आपसे इंग्लिश में बात कर रहा है उसके साथ आई कांटेक्ट बनाइए। सबसे बड़ी गड़बड़ ये जाती है, शर्मा से जाते हैं, हाँ शर्मा रही है ये ये ये, भैया शर्माओ नहीं। अगर आपको हेजिटेशन दूर करनी है, सामने वाले के साथ कॉन्फिडेंट के साथ बोलना है, तो आपको आई कांटेक्ट जरूर बनानी चाहिए। आई कांटेक्ट कैसे, मतलब आप बात करें तो उसकी आंखों में देखें, आय हाय प्यार सा ना हो जाए, नहीं नहीं सॉरी, तो यहाँ पे आंखों में देखें और आंखों के साथ साथ चेहरे के अलग अलग हिस्से को देखें। जैसे जब वो बोले तो उनके लिप्स को भी देखें, कहां बात पहुंच रही है ये, ये पॉइंट तो मजेदार है। तो आप अब उससे आ, आ, इसी को फेस कांटेक्ट और आई कांटेक्ट बोलते हैं। इग्नोर मत मारिए जी, आ, इससे पता लग जाएगा तुम्हें इंग्लिश नहीं आती और तुम बात करने में इंटरेस्टेड नहीं हो। आई कांटेक्ट बनाइए और हाँ में हाँ मिलाने के लिए चेहरे के एक्सप्रेशंस दीजिए। जैसे आप मुझसे मेरे बारे में बात करते तो क्या होगा, या, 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 थोड़ा आई कांटेक्ट बना, रुक जाओ स्क्रीन पे देखना, या, या, आ, हम्म, तो ऐसे मतलब आई कांटेक्ट बना के चेहरे के एक्सप्रेशन साथ साथ देते रहिए, तो इससे आपके आपकी हेजिटेशन दूर होगी और आपको लगेगा अरे ये कुछ ना है मेरे सामने, इससे तो इंग्लिश में बात कर लूंगा मैं, सही है। नेक्स्ट वाला देखिए भैया, नंबर छह पर आता है स्पीक स्लो। स्पीक स्लो। और सबसे बड़ी टेंशन और सबसे बड़ी गड़बड़ आप यही करते हैं कि आप ना इंग्लिश को फास्ट बोलने की कोशिश करते हैं। अब आप देखिए कुछ लोग मुझसे भी एक्सपेक्ट करते हैं कि मैं हिंदी थोड़ा स्लो बोलूं, मैं आपको आराम आराम से पढ़ाऊं और बताऊं कि यहां पर क्या है, लेकिन मेरी आदत है फास्ट बोलने की। लेकिन इंग्लिश में शुरुआत में आपको ऐसे नहीं करना है। अगर आप सोच रहे हो कि हाय हाउ आर यू, नहीं भैया नहीं नहीं, आराम आराम से जरा गैप दे देके आप आराम से बोलोगे तो दो तीन फायदे हैं इसके। पहला तो यह है कि आपकी लैंग्वेज क्लियर नजर आएगी, जरा सामने वाले को अच्छे समझ में आ जाएगा।
दूसरी बात यह है कि आपके जमा, क्योंकि अभी आप बेसिक स्पीकर है, सीख ही तो रहे हैं, hesitation है आपके अंदर, तो आपकी जबान लड़खड़ा जाएगी बोलते हुए, तो वहीं आप और पानी पानी हो जाओगे, रोंगटे खड़े हो जाएंगे। जैसे आपको बोलना है हाय हाउ आर यू, ऐसे। अब पहले hi how are you, yeah yeah yes yes fine fine, fast fast नहीं, slowly slowly, yes I am living here near by Delhi and my place is over there, my father was calling me and she was saying that you should go. आहा, चेहरे के एक्सप्रेशंस भी आ रहे हैं, लैंग्वेज भी स्लो है, यही चीज काम आती है। और अगर इसी को मैं कहूँ या I was going to the mouth, तो भैया गया ये, सही है। तो याद रखना स्पीक स्लो। आओ अब नेक्स्ट वाला देखिए। और भैया सातवें नंबर पे आता है स्पीक लॉन्गर। स्पीक लॉन्गर यार ये थोड़ा लंबा बोल यार, देखो क्या करते हो तुम लोग भाई, आप लोग ना कोई आपसे इंग्लिश में सवाल वाल पूछ रहे हैं तो इतनी hesitation होती है, बस उसको यस नो में जवाब दे देते हो। Do you like pizza, yes yes yes, खत्म, बस हो गया, क्या है। तो इस तरीके से will you will you come with me in the party, no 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 no, you go you go you go. अरे नेता नीचे बैठ जा। आप भैया क्या करें, आप लॉन्ग आंसर दीजिए, थोड़ा सा, थोड़ा लंबा आंसर दीजिए। इसके भी कई फायदे हैं। एक तो यह है थोड़ी देर तक इंग्लिश बोलोगे, है नहीं, थोड़ा टाइम ज्यादा लोगे, और दूसरा ये सामने वाले को लगेगा एक प्रॉपर आपने जवाब दिया। अब जैसे मैंने पूछा हाय हाउ आर यू, तो आपका जवाब क्या होगा, फाइन फाइन, बस यही होगा ना। या ज्यादा ज्यादा थोड़े ज्यादा अंग्रेज हो गए, I am fine, I I am good. अरे थोड़ा लंबा खींच लो भैया इसे, हाय हाउ आर यू, अब आप कीजिए yes sir I am fine, thank you so much for asking, and sir how are you. ये देखो मैं पूछ के ही पछताया। तो इस तरीके से थोड़ा सा लंबा जवाब दीजिए। Will you go to the party, तो पहले नो नो, अरे भैया नो का कोई रीजन भी तो होगा, तो साथ ही बता दे, फिर वो दोबारा पूछ लेगा वाई, तो फिर तू मर जाएगा कि यार अब फिर क्या बोलूं, तो अभी बता दे, अच्छा है तेरी इंग्लिश में चार चांद लग जाएंगे। तो पूछेगा will you go to the party, no I will not go to the party because my father is calling me. बस हो गया, मजा आ गया, मंगा लो मैडम कुरकुरे मंगा लो, लो जी मंगा लो दो पैकेट। तो इस तरीके से आपने ये काम करना है कि लॉन्ग आंसर देने हैं। कोई भी आपसे चाहे हाउ आर यू पूछ रहा है, चाहे छोटी छोटी चीज पूछ रहा है, आप थोड़ा सा लंबा आंसर दीजिए, खाली यस नो के अलावा दो चार शब्द और फेंक मारिए उसके थोबड़े पे, काम हो गया। और नेक्स्ट वाला देखिए, और भैया नंबर आठ पर आता है talk with opposite gender. Talk with opposite gender मतलब कि अपने सामने वाले जेंडर का, आपके जिससे आप बात कर रहे हैं आपके सामने वाले जेंडर ऑपोजिट होना चाहिए। ज्यादा टेक्निकली हो गया, सीधा बताता हूं। अगर लड़के हो तो लड़की से बात करो इंग्लिश में, लड़की हो तो लड़के से बात करो, दैट्स इट। साइंटिफिक ये प्रूव्ड है कि जो जेंडर होता है ना वो अपने ऑपोजिट जेंडर से बात करने में थोड़ा सा उसके पैर कपकपाते हैं, ऐसे ऐसे, जैसे ऊपर से तो बढ़िया होगा, हाँ जी हाँ जी मैडम बढ़िया, नीचे से हिल्ला होगा। तो इसीलिए आप देखेंगे इंटरव्यू वगैरह में ना, खासतौर पे लड़कों का इंटरव्यू लड़कियां ही लेती हैं कि वो पता लगा लेती हैं हेजिटेट तो नहीं हो रहा है, और girls का इंटरव्यू बॉयज लेते हैं। ऐसा मेरा मानना है, मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, मैंने लाइफ में जितने भी इंटरव्यूज दिए हैं।
अब यहाँ पे आप देखेंगे कि आपको प्रैक्टिस अपने ऑपोजिट जेंडर से ज्यादा करनी है। मतलब कि आपके आसपास कोई फीमेल है या आपकी कोई फ्रेंड है या आपके घर में बहन है या कोई है, चलो बहन तो ये हो गई कि उनसे हम घुले मिले होते हैं थोड़े ज़्यादा, थोड़े से। आप कोशिश कीजिए स्ट्रेंजर से किसी, जैसे उनकी कोई फ्रेंड हो गई, ये एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है, तो वो भी इंग्लिश सीखना चाहती हैं, तो ऑपोजिट स्ट्रेंजर से बात कीजिए। मैं लड़कों की फेवर क्यों लेकर लड़ ले रहा हूँ, लड़कियां भी कर सकती हैं। ऑपोजिट जेंडर से बात करने की कोशिश कीजिए, जिससे आपको इंग्लिश में hesitation कम करने में मदद मिलेगी और आपका डर खौफ खत्म हो जाएगा। आपको लगता है अरे मैं, पहले मैं सोचता था लड़कियां खा जाती हैं, ऐसे दांत मार देती हैं या मांस उतर जाता तीन किलो, फिर लगे वो अरे इनसे डरने क्या तो बेचारी बहुत अच्छी है, फिर डर खत्म होगा धीरे धीरे। सही है। और नेक्स्ट वाला देखिए भैया, नंबर नौ पर आता है record your voice. Record your voice, ये बहुत ही बढ़िया तरीका है। आप अगर अपनी hesitation दूर करना चाहते हैं तो आपके हाथ में एक झुंझुना तो जरूर होगा, मेरा मतलब मोबाइल तो जरूर होगा, और उस मोबाइल के अंदर ससुर के अंदर टॉर्च फॉर्च अलार्म फलार्म के अलावा एक ऑप्शन और होता है वॉइस रिकॉर्डिंग का। बस अरे अब सुनो क्या करना है, आपको वॉइस रिकॉर्डिंग ऑन करनी है और किसी भी टॉपिक पर इंग्लिश में बोलना शुरू करना है। या mobile is very good machine, I like mobile, या Sartaz sir is very very nice teacher, I have liked Sartaz sir video and subscribe Sartaz sir YouTube channel and follow the Sartaz sir Facebook page. ये सब बोल दो, सरताज सर भी बोल दो, मैं तो कह रहा हूँ चार पांच लाइनें। और अपनी आवाज को सुनिए अब, और कानों में लीड लगा के जरा पास, खोपड़ी के पास आ जाएगी ना तो और क्लियर सुनाई देगी। और देखिए आप कितना अच्छा होता है, आपको प्राउड फील होगा, मैं हूं ये, ओ ये तो ऋतिक रोशन की आवाज है, ओ मैं हूं ये, ऐसा लगेगा आपको, फील आएगा भाई ये खुद ही। तो इस तरीके की प्रैक्टिस आप घर पे जरूर करें अपनी hesitation दूर करने के लिए। अपनी आवाज को रिकॉर्ड कीजिए, पहले 40 सेकंड 30 सेकंड से शुरुआत कीजिए, फिर एक मिनट तक रिकॉर्ड कीजिए, फिर आधे घंटे की रिकॉर्डिंग कीजिए और सुनिए। रास्ते में गाने सुनने के लिए ना अपने अपनी आवाज सुनते हुए चलो, ऐसा ऐसा नाचते हुए मैं ही बोल रहा हूँ इसमें, तभी आप इंग्लिश सीख पाओगे, hesitation आपकी दूर हो पाएगी। नेक्स्ट वाला देखिए भैया, लास्ट में नंबर दस पर आता है wear good clothes. Wear good clothes. अब आप कहेंगे रुक जाओ रुक जाओ, hesitation से इंग्लिश से कपड़ों का क्या ताल्लुक, मतलब कच्छा पहनेंगे तो इंग्लिश नहीं आएगी। भाई हाँ, ये फैक्ट है कि आप जब भी कोई लैंग्वेज सीखते हैं तो आपके अंदर आधी जो पॉजिटिविटी है, आधा जो आपका कॉन्फिडेंट है, वो आता है आपकी पर्सनैलिटी से। तो जब भी आप कहीं बाहर इवेंट वगैरह में जा रहे हैं, आप कहीं अच्छी जगह जा रहे हैं और आपको लगता है चार लोग वहां इंग्लिश में बोलेंगे और आप इंग्लिश नहीं बोल पाए तो चार लोगों में बेइज्जती होगी, कल को पंचायत बैठेगी, आपका रिश्ता टूट जाएगा, ऐसा आपको अगर लगता है तो ऐसा होता नहीं है। तो आपने क्या करना, अपनी पर्सनैलिटी को चकाचक बनाकर जाना। देखो मैं कितना अच्छा लग रहा हूं, देखो जरा, एक मिनट, एक पोज। हाँ, तो आपको अपनी पर्सनैलिटी को अच्छा बना के जाना है। अच्छे कपड़े पहन के जाइए जिससे आपकी लैंग्वेज खुद ब खुद मुंह से निकलेगी। ये एक अंदरूनी टिप दे रहा हूं मैं आपको। कुछ लोगों को लग सकता है ना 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 कपड़ों से कोई नहीं, एक अच्छा बनियान पहन के जाओ, इंग्लिश बोलो, वो इज्जत मिलेगी। अरे नहीं, कपड़ों से आधी इज्जत मिलती है, आधी लैंग्वेज, आधी इज्जत जबान से मिलती है। तो जबान तो आपकी अपने आप ठीक हो जाएगी अगर आपकी पर्सनैलिटी थोड़ी अच्छी हो, तो उसे देख के और ज्यादा अच्छा कॉन्फिडेंस आएगा। वैसे एक दूसरे से दोनों जुड़े होते हैं कि जबान से पर्सनैलिटी सुधरती है, पर पर्सनैलिटी से जबान सुधरती है, तो दोनों का चोली दामन का साथ आप समझ लीजिए। तो इसीलिए आप अपनी पर्सनालिटी को इंप्रूव करने के लिए, नहीं पर्सनालिटी पे कहां गए हम, हाँ, अपनी hesitation को दूर करने के लिए अपना गेटअप अच्छा कीजिए, हर वक्त हैंडसम बन के घूमिए, कटिंग फटिंग करवा लीजिए, नाक के बाल बेटा साफ करा लियो। चलिए गाइस, तो आज की इस क्लास में इतना है, Homework है, रुक जा, बैठ जा, बैठ जा, नीचे बैठा लीजिए, Homework है अभी। आज की क्लास में मैंने आपको 10 टिप्स दी। ये वो टिप्स हैं जो मैंने अपनी लाइफ में एक्सपीरियंस किए हैं और स्टूडेंट्स के साथ अपना जो, जो अभी अपने 5-10 साल बिताए हैं, कितने साल से पढ़ा रहा हूँ मैं, 7-8 साल हो गए, तब से मैं ये एक्सपीरियंस कर रहा हूँ और ये चीज़ें मैंने आपके साथ शेयर किया। आप इनमें से 2-3 टिप्स भी अगर फॉलो करेंगे तो आपको hesitation दूर करने में मदद मिलेगी। अब आपके लिए एक छोटा सा काम है कि अगर आप हेजिटेट होते हैं तो 4 लाइनें अपनी hesitation की स्टोरी के ऊपर वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिखिए इंग्लिश में। देखिए आप मुझे बताइएगा कि आप कब बहुत ज्यादा हेजिटेट हुए थे। अगर आपके पास आपके hesitation की स्टोरी नहीं है तो आज की इस वीडियो से आपने क्या सीखा, दो लाइनें, बस दो लाइनें में कितने सेंटेंस आ जाएंगे, शब्द आ जाएंगे, मेरे ख्याल से बीस, बीस भी नहीं होंगे यार, पांच दस, बस दो लाइनें, छोटी छोटी दो लाइनें समझ लो, तो वो इंग्लिश में लिख दीजिए, या जो दिल में आए इंग्लिश में तारीफ बुराई मेरी जो भी है लिख दीजिए, लेकिन मैं आपके कमेंट को एक हर्ट जरूर दूंगा। जाइए इस वीडियो को सबके साथ शेयर कीजिएगा, फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम पे, यूट्यूब पे, और उन लोगों के साथ भी जो हेजिटेट होते हैं, बहुत लोगों को मदद मिलेगी आपके एक शेयर से। शायद आप लोगों को hesitation ना आती हो, लेकिन जो लोग हेजिटेट होते हैं अगर उन तक ये वीडियो पहुंच गई तो आपकी वजह से उनकी जिंदगी संवर जाएगी। तो एक लाइक तो एक शेयर तो बनता ही है। जाते जाते एक टुच्चा मुच्चा सा लाइक देकर जाना।